कैसे हैं दोस्तों? आई होप कि आप लोग अच्छे होंगे। आज हम एक आईटेल का मोबाइल रिपेयर करने वाले हैं। इसमें बात करते समय वॉइस जा नहीं पा रही है बट रिसीव हो जा रही है, यानी कि हमें सुनाई दे रही है बट हमारी आवाज़ वहाँ तक नहीं पहुँच पा रही, कॉल करने वाले तक नहीं पहुँच रही है। इसमें जो प्रॉब्लम है वो मे बी माइक से रिलेटेड हो सकता है। अब माइक को चेक कैसे करेंगे और कौन सा माइक इस पर लगेगा, इससे ही रिलेटेड हम करेंगे, और क्या पता कोई और प्रॉब्लम भी हो सकता है। आ, तो इसको खोलने के बाद पता चलेगा। जब भी आप ऐसे मोबाइल चेक करते हैं तो सबसे पहले आप एक बेसिक हमारा काम रहता है रिकॉर्ड करके सुनने का। काफ़ी बार क्या होता है, इसमें रिकॉर्ड करते समय माइक जो हम बोलते हैं वो तो सुनाई देता है, लेकिन आ, बात करने वाला जो साउंड है वो वहाँ तक नहीं पहुँच पाता है। इसमें जो प्रॉपर हम पहले चेक करेंगे इसे, तो हम अपनी वॉइस को रिकॉर्ड करेंगे सबसे पहले। तो चलिए रिकॉर्डिंग मोड पर डाल देते हैं और मैं जो भी बोल रहा हूँ उसमें रिकॉर्ड हो रहा है क्योंकि मैं लाइव रिकॉर्डिंग करता हूँ। तो चलिए इसे पॉज कर लेता हूँ और स्टॉप कर लेता हूँ। एंड जो रिकॉर्ड हमने अभी जो भी किया है वो सेव हो चुका है और इसे हम सुनते हैं। और बिल्कुल भी जो भी इसमें हमने बोला वो रिकॉर्ड तो हो चुका है, लेकिन वो यहाँ से स्पीकर से नहीं सुनाई देना कि जो।
तो अब मैं फटाफट इस मोबाइल को खोल के इसमें जो भी फॉल्ट रहेगा इसको चेक करूँगा और आपको भी दिखाऊँगा किस तरीके से इसे रिपेयर किया जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको एक जानकारी देना चाहूँगा। काफ़ी लोग मुझे कमेंट करते हैं कि मैं mobile repairing के पार्ट्स कहाँ से मंगवाता हूँ। मैंने रिसेंटली अभी ऑर्डर किया हुआ है, आप भी वहीं से मंगवा सकते हैं। आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। रिसेंटली जो जो चीज़ें अभी मैंने परचेज़ करी हैं वो आपको मैं दिखा देता हूँ और इसकी क्वालिटी बिल्कुल जेन्युइन रहती है। और इसमें आपको आ, कैमरा ग्लास भी मिल जाएंगे उस वेबसाइट पे, और ग्लास जो है आपको शीशे के ही मिलेंगे, प्लास्टिक के नहीं मिलेंगे। और यहाँ पर वॉल्यूम के आपको पत्ता मिल जाएगा और आपको रिंगर मिल जाएगा और आपको चार्जिंग पत्ता, जिसे चार्जिंग फ्लैश या फिर चार्जिंग बोर्ड भी बोलते हैं, और भी कई सारी चीज़ें हैं और टच डिस्प्ले फोल्डर सभी चीज़ें मिल जाएंगी। रिसेंटली अभी मैंने Redmi Note 9 Pro का ये फोल्डर मंगवाया है, अच्छी क्वालिटी है। एंड यहाँ पर आपको mobile repairing से रिलेटेड सभी चीज़ें मिलेंगी। आप एक बार वेबसाइट को विजिट कर लेना, वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो काफ़ी अच्छी क्वालिटी है, देख लेना एक बार। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो सभी स्क्रू मैं इसके खोलता हूँ, फिर मैं आपको दिखाता हूँ। तो इसके सारे स्क्रू मैं खोल चुका हूँ और कहीं-कहीं जगह से टूटा भी है, तो हम थोड़ा सा सावधानी से इसे खोलेंगे। तो इस तरीके से ये लॉक लगे रहते हैं इसके चारों तरफ, उसे आप खोल सकते हैं। अगर आपको लग रहा हो थोड़ा सा टाइट है तो आप एक कॉर्नर से या फिर ओपनर या फिर चिमटी की मदद से भी खोल सकते हैं। इस तरीके से हल्का सा एक जगह से लॉक उठाना आपने और इस तरीके से खोलते चले जाना है। ये देखिएगा यहाँ से टूटा है तो मैं ज़्यादा ज़ोर से नहीं खींचूंगा वरना इधर से भी टूट जाएगा। देखिए ये मेमोरी कार्ड को हम निकाल लेते हैं एंड यहाँ पर एक लॉक और रहता है, उसे भी खोल लेंगे और यहाँ पर भी हल्का सा हम इसको उठाएंगे और ये खुल जाएगा। तो बड़ी ही आसानी से यह खुल जाता है। इसको रखते हैं साइड पे और अभी हमारा काम है इस सेक्शन पे, क्योंकि यहाँ पर माइक लगा हुआ है। मैं इसको थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ ताकि आप लोगों को क्लियरली दिख सके, क्योंकि हमारी वीडियो काफ़ी अच्छी क्वालिटी में होती हैं, आप आसानी से सीख सकते हैं। बेसिक हार्डवेयर के काम है ये, तो बहुत ही सिंपल तरीके से हम सिखाते हैं। कनेक्शन इसके ठीक है और एक चीज़ का आपने हमेशा ध्यान रखना है, जब भी माइक आप कोई भी लगाते हैं तो रेड वाली वायर हमेशा प्लस में होनी चाहिए, तब जाके काम बन पाएगा। है फिलहाल इसमें वायरिंग बिल्कुल सही है, हम इसको एक बार चेक करेंगे। काफ़ी बार क्या होता है ना, यहाँ पर वायर भी टूट जाता है, बट इसमें टूटा नहीं है। चलिए मैं सबसे पहले इस माइक को बाहर निकाल लेता हूँ और उसके बाद मैं फिर देखूँगा इसमें नया माइक लगा के। अगर इसमें काम बन गया तो अच्छी बात है, नहीं तो फिर हम इसको ट्रैक करेंगे या फिर इसका जो पॉइंट रहता है उसे हम देखेंगे, कहीं कोई कंपोनेंट जला तो नहीं है, कोई टूटा तो नहीं है, कोई कॉइल रेजिस्टेंस वगैरह है ना, सब कुछ हम धीरे धीरे इसमें देखेंगे। पहले हमारा काम सिर्फ माइक को चेंज करने का रहता है। इसको हटा के माइक कौन सा लगाना है मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। तो यहाँ पर देखिए मेरे पास ये universal mic है, इसमें दो तीन टाइप की क्वालिटी है। आ, हल्की क्वालिटी का भी आता है और अच्छी क्वालिटी का भी आता है। आप थोड़ा सा ध्यान से ही खरीदिएगा। आप mobile repairing की शॉप से जब भी परचेज करें तो बोले भाई अच्छी क्वालिटी का देना है, वरना ये बार बार ख़राब हो जाने होने लगते हैं ये। और प्लस में प्लस और माइनस में माइनस ज़रूर आपने देखते हुए लगाना है। उल्टे कनेक्शन होंगे तो फिर आप समझ लीजिए ये काम नहीं करने वाला, हो सकता है ख़राब भी हो जाए, इसलिए थोड़ा ध्यान से इसको देखते हुए करना है। ये रहा हमारा प्लस का वायर और ये रहा हमारा माइनस का वायर। आप कौन से सोल्डरिंग आयरन से mobile repairing का काम करते हैं भाई, कमेंट करके ज़रूर बताना। हम तो भाई 35 वाट का यूज़ करते हैं, छोटे वाला भी है बट उसका इस्तेमाल मैं कम करता हूँ, क्योंकि जब आप काफ़ी टाइम से काम कर रहे होते हैं तो फिर आप एक प्रोफेशनल बन जाते हैं, उसके बाद आपको ज़रूरत नहीं पड़ती है। आप कोई से भी औजार हैं, आप अपना काम आसानी से कर लेते हैं। तो आप ज़रूर कमेंट करके बताना भाई आप कौन से वाट के सोल्डरिंग आयरन का इस्तेमाल करते हैं। तो इसे मैंने लगा लिया है, एक बार मैं इसको ऑन करके भाई मैं कुछ रिकॉर्ड करके चेक करूँगा क्या ये सक्सेसफुल काम हो पाया कि नहीं, है ना, तभी जाके पता चलेगा। अगर नहीं होगा तो फिर मैं अगले स्टेप की ओर को चलूँगा या फिर अगला काम करूँगा, इसमें देखूँगा कि इसमें क्या फॉल्ट है।
फ़िलहाल मैं इसे ऑन करता हूँ और देखता हूँ। तो इसको ऑन करने में थोड़ा सा टाइम, इसको ऑन होने में थोड़ा सा टाइम लग सकता है। मैं वीडियो को वॉच कर लेता हूँ। जब तक ये ऑन होता है वीडियो को लाइक कर लेना और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लेना। बहुत सारी चीज़ें इस चैनल पे आपको सीखने के लिए मिलती रहेंगी। इलेक्ट्रॉनिक्स का भी एक चैनल है, वैसे इसमें भी इलेक्ट्रॉनिक्स की बहुत सारी चीज़ें मैं डालता रहूँगा, तो आप एक चैनल हो सब्सक्राइब कर लेना। और आपके ये माइक की कीमत कितनी है भाई कमेंट करके ज़रूर बताना। काफ़ी लोग बोलते सर माइक हमारे कॉस्टली मिलता है, तो मैंने आपको वेबसाइट बता दी है, वहाँ से माइक या फिर जो भी चीज़ें आपको परचेज़ करनी हो एक होल सेल में करीब करीब दस बीस पीस आराम से मिल जाएंगे, ले लेना आप आराम से। एंड आपके यहाँ इसका दाम क्या है ज़रूर बताना। चलिए टाइम लगे ऐसे वो अभी भी ऑन होने में, तो इसे ऑन होने में पाँच मिनट लग गए यार पूरे, और इतना हैंग हो रहा ना, सच्ची बोलूँ तो मज़ा नहीं आया बिल्कुल भी। चलिए अब इसको, इसमें कुछ भी रिकॉर्ड करके आपको सुनाता हूँ। ये रहा हमारा रिकॉर्डर एंड चलिए इसको स्टार्ट कर लेते हैं, है ना। हेलो हेलो, यहाँ भी हैंग हो रहा है यार, देखिए। हाँ हेलो हेलो। तो दोस्तों यार मेरे चैनल को यार सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो मे बी ये रिकॉर्ड हो चुका होगा। देखिए काफ़ी लेट प्रोसेसिंग है, इसको हम कर लेते हैं सेव, ठीक है। तो अब हम इसको सुनते हैं। मे बी यहाँ ये गैलरी में चला गया होगा। रिकॉर्डिंग सेव, कितनी लेट प्रोसेसिंग हो रही है यार। एंड इसको करते हैं हम प्ले। यहाँ पे बहुत ज़्यादा हो रहा है।
हेलो, तो दोस्तों यार मेरे चैनल को यार सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो मे बी ये रिकॉर्ड हो चुका।
जी बिल्कुल चल तो गया, लेकिन प्रोसेसिंग काफ़ी लेट है। ये देखिए हैंग हो रहा। तो यार इसमें सिर्फ माइक से रिलेटेड प्रॉब्लम था, उसका सॉल्यूशन हमने कर लिया है। एंड बाकी आपको मैं बहुत सारी वीडियोज यहाँ इस चैनल पर देता रहूँगा इसी से रिलेटेड या फिर इलेक्ट्रॉनिक से रिलेटेड, वो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। एंड कभी भी आपका ये अगर ये सेक्शन काम नहीं करता है तो इसमें पत्ता भी होता है, पत्ता भी एक बार चेक ज़रूर कर लेना। तो इस वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कर लेना। Thank you so much.